मित्रों, Digvijay Desh Ki Aawaz वॉइस फॉर वॉइसलेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं हूँ Dr. Mohit Gupta जी के साथ, जो कि दिल्ली के बहुत ही जाने माने, यशस्वी, बहुत प्रतिष्ठित Cardiologist हैं, G B Pant Hospital में प्रोफेसर हैं और संसद भवन के पार्लियामेंट के जो मंत्रीगण हैं, सांसदगण हैं, उन सबके भी Cardiologist हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
इससे पहले कि मैं अपनी वार्ता शुरू करूं, एक दो शब्द इनके बारे में बताना चाहती हूं कि आपके माता-पिता दोनों डॉक्टर हैं, आप भी बहुत ही यशस्वी डॉक्टर हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि ये Bramha Kumari जैसे विशाल और महान संगठन से जुड़े हुए हैं, जो कि लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने का, पॉजिटिविटी लाने का बहुत काम कर रहे हैं। आप स्वयं भी लोगों को मोटिवेट करते हैं, केवल उनके दिल का इलाज नहीं करते, उनके दिमाग का भी इलाज करते हैं। तो आज इनसे जानते हैं कि इन इनको मेडिकल प्रोफेशन में आने का कैसे मन हुआ, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि जिनके माता-पिता डॉक्टर हों उनके बच्चे भी इस मेडिकल फील्ड में आए। ज़्यादातर देखने को मिलता है कि वो इससे भागते हैं।
पेरेंट्स और माता पिता जब दोनों डॉक्टर हों तो नेचुरली उसका इम्पैक्ट आता है। और मेरे को शुरू से ही बचपन से बायोलॉजी का शौक़ था। पेशेंट हीलिंग जब मैं देखता था, माता पिता का मैं जब कार्य देखता था कि वो किस तरह पेरेंट्स जो हैं डॉक्टर्स अपने पेशेंट्स को डील कर रहे हैं, तो मुझे बहुत अट्रैक्शन होता था, क्योंकि उनकी अप्रोच को मैंने बहुत संयमित देखा। ये नहीं कि केवल दवाई दे रहे हैं, लेकिन जिस तरह वो बात करते हैं, जिस तरह वो लोगों की परेशानी को समझ कर उनको हील करते हैं, तो ये एक ऐसा माध्यम बन जाता था कि ना केवल उनको एक जॉब के अंदर, लेकिन उनको दुआओं भी बहुत मिलती थी। और मेरा बचपन से ये अनुभव रहा है कि जिस व्यक्ति ने अपने जीवन में धन तो ठीक है, वो आता जाती चीज़ है, लेकिन दुआएं जिसने कमाई हैं वो बहुत बड़ी चीज़ है। और मेरा मानना है कि ये हमारा मेडिकल प्रोफेशन है, ये ऐसा प्रोफेशन है जहां आप एक करके हज़ारों लाखों गुना दुआएं कमा सकते हैं। इसलिए मुझे बचपन से ही इसकी तरफ बहुत अट्रैक्शन था। मम्मी डैडी ने कभी मुझे बोला नहीं कि आपको बायोलॉजी लेनी है, लेकिन इन्नेटली मेरे स्किल्स जो थे वो शुरू से मेडिकल प्रोफेशन की तरफ ओरिएंटेड थे। मैंने बायोलॉजी ली और हर जगह मैं अच्छा परफॉर्म करता था। डॉक्टर भी मैं बना तो बड़े मज़े की बात है कि जब मैं फर्स्ट डे मेडिकल स्कूल में 1992 में जा रहा था तो मैंने अपने फादर को भी मुस्कुराते हुए बोला था, मेरा एमबीबीएस का फर्स्ट डे था, कि भाई मैं एक बड़ा Cardiologist बनना चाहता हूँ। 1992 आज से 30-40 साल पुरानी बात है। तो उन्होंने भी मुस्कुराते हुए बोल दिया कि भाई Cardiologist तो ज़रूर बनना, एक अच्छे इंसान ज़रूर बनो पहले।
जी।
तो जब एक अच्छा इंसान व्यक्ति बनता है तो जिस भी प्रोफेशन में वो जाता है वहाँ सफलता वो ज़रूर प्राप्त करता है।
जी।
तो इस तरह ये यात्रा आरंभ हुई।
तो अभी आपको प्रैक्टिस करते हो कितने साल हो गए डॉक्टर साहब?
देखिए नाइनटीन नाइन्टी टू से मैंने अपनी मेडिकल यात्रा आरंभ की थी और Cardiologist में 2002 में एंट्री किया था, 2005 में मैं Cardiologist बना। तो आप समझ सकते हैं कि एज अ फैकल्टी नाउ मैं 2005 से लेके 2023 अब हो गया है, तो ऑलमोस्ट 17-18 वर्ष हो चुके हैं मैं हार्ट की कोर प्रैक्टिस कर रहा हूँ। इनफैक्ट 19 वर्ष हो चुके हैं कि मैं कोर प्रैक्टिस हार्ट की कर रहा हूँ। जी, हार्ट के मरीज़ों को देखता हूँ, अलग-अलग प्रकार के पेशेंट्स को मैं देखता हूँ।
डॉक्टर साहब हार्ट पे ही क्यों आपका ध्यान गया?
ऐसा नहीं है हार्ट पे गया, क्योंकि ये एक फैसिनेशन था। मेरा थीसिस किसी और प्रकार से था, लेकिन हर बच्चे का, हर एक मेडिकल स्टूडेंट का पैशन होता है और मुझे जो है हृदय के रोग और वो पर्टिकुलरली अट्रैक्ट करते थे। और जब भी मैं पढ़ता था कि हमारे देश में जो एपिडेमिक है वो हार्ट का बहुत सीवियर हार्ट डिजीज़ का हो रहा है। मैं देखता था कि यंग लोगों में हार्ट अटैक की बीमारियों का आना, बाहर की वेस्टर्न कंट्रीज़ के मुकाबले हार्ट अटैक की संख्या, हार्ट अटैक की सिवियरिटी यहाँ पर ज़्यादा होना, और यहाँ पे हमारे पास कस्टमाइज सॉल्यूशंस नहीं हैं। तो इसलिए मुझे लगता था कि अगर मैं इस ब्रांच में आता हूँ तो लोगों को मैं सुकून भी दे पाऊँगा, कुछ नए ऐसे टूल्स भी डिज़ाइन कर पाऊँगा जिसके द्वारा मैं यहाँ की हार्ट केयर को एक परिवर्तन, एक नया रूप दे पाऊँ। और उसमें काफ़ी हद तक हम लोग सफल भी हुए हैं अपने एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा।
डॉक्टर साहब टोटल आपके हिसाब से कितने इस समय किस नंबर पे है ये दिल की बीमारी? सबसे ज़्यादा तो किडनी के पेशेंट्स हैं।
नंबर वन किलर है। जो हार्ट अटैक की बीमारियां हैं वो इस वक्त एक एपिडेमिक का रूप ले चुकी है। जो हार्ट अटैक की बीमारियां हैं वो बहुत पावरफुल रूप ले चुकी है, इसलिए ये एक बहुत बहुत प्रकोप के रूप में फैल चुकी है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, हार्ट अटैक एक एपिडेमिक का रूप है और इसको मिलकर हराना अपने शारीरिक रूप से भी, मानसिक रूप से भी आज बहुत बहुत ज़रूरी है।
अच्छा, यूथ को आप क्या जो तीस साल में जान दे रहे हैं, अभी हमारे जानने वालों में भी तीस साल का लड़का, उसकी फरवरी में शादी होनी थी एंड he died.
मैं आपको बताऊं तो A B C D approach को ध्यान रखिए। तीस साल से ऊपर जो भी है तो आपको ए, ए यानी अलर्ट होना है, एक्टिव होना है और अपने आप को असेस करना है, ये बहुत ज़रूरी है। जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक आपको, आप आगे स्टेप ही नहीं ले पाएंगे। दूसरा है बी, बी यानी ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर को साल में एक बारी चेक कराना, देखना कि कहीं आपको हाइपरटेंशन तो नहीं है, कोई और बीमारी तो नहीं है, ये बहुत आवश्यक है। तो ब्लड प्रेशर नंबर ज़रूर चेक कराइए, शुगर ज़रूर चेक कराइए, ब्लड शुगर ज़रूर चेक कराइए। तीसरा है सी, सी यानी सिगरेट स्मोकिंग। सिगरेट स्मोकिंग अगर आप किसी भी प्रकार से करते हैं, किसी भी फॉर्म में करते हैं, उसको बिल्कुल बंद करिए। कोलेस्ट्रॉल की लेवल, सी यानी कोलेस्ट्रॉल, अपने लिपिड लेवल्स को, कोलेस्ट्रॉल को भी बिल्कुल कंट्रोल में रखिए, बहुत आवश्यक है। डी है डाइट, डाइट हेल्दी डाइट खाइए, ग्रीन वेजिटेबल डाइट खाइए, अच्छा भोजन खाइए, संकल्पों का भी भोजन अच्छा होना चाहिए, मन का भी भोजन और शरीर का भी भोजन पावरफुल होना चाहिए, बहुत आवश्यक है। तो डाइट अगर आप प्रॉपर लेंगे वो आपको हेल्दी लाइफस्टाइल, आपको हेल्दी बॉडी देगी, हेल्दी माइंड देगी। तीसरा है ई यानी एक्सरसाइज। एक्सरसाइज केवल शरीर के लिए नहीं, आधा पौना घंटा तो आपको डेली व्यायाम करना ही है।
मेरा खुद वजन 96 केजीज आज से 20 साल पहले होता था, मैंने एक्सरसाइज के द्वारा 6 महीने में 23 किलो लूज़ करके और आज दिन तक मैं मेंटेन करता हूँ, अपने आप को संयम में लाया, पावरफुल तरीके से लाया।
तेईस किलो।
जी हाँ बिल्कुल, 96 केजीज। आप देखिएगा यूट्यूब पे, हमारे चैनल पे सारे वीडियोस हैं किस तरीके से हमने लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से इसको चेंज किया। साथ में साल में एक बार ईसीजी करा लेना और बेसिक टेस्ट करा लेना Cardiologist से रखकर संपर्क, ये अच्छा रहता है। ओके,
डॉक्टर साहब, स्ट्रेस जो बढ़ रहा है यूथ में, उसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए?
अपने आप को सशक्त बनाना, परिस्थितियां, लोगों के द्वारा प्रहार, अपने मन के द्वारा प्रहार, परिवार के द्वारा प्रहार, नेचर के द्वारा प्रहार, प्रोफेशनल लेवल पर प्रहार, ये तो आना ही है। ये तो बाहर का एक एनर्जी सिस्टम ऐसा है कि आपको वो प्रेशर डालेगा, लेकिन इनको डील करने के लिए या तो आप लोगों को चेंज करें, प्रोफेशन को चेंज करें, सब लाइफ को चेंज करें, परिवार को चेंज करें, पॉसिबल नहीं है। दूसरा तरीका है अपने आप को चेंज करें। अपने आप को चेंज करने के लिए सबसे पहले अपने मन को पावरफुल बनाइए, <coughs> स्वयं और दूसरों के प्रति पॉजिटिव थिंकिंग लाइए। नंबर वन, हर एक के अंदर अच्छाई देखिए, दूरदर्शिता यानी अपने हर एक के अंदर गुण ग्राहकता लाइए, हंस बुद्धि। हर एक के अंदर एक दिन आप करिए केवल कि हर एक की क्वालिटीज को देखना है, जो भी व्यक्ति मिले उसकी क्वालिटी को मुझे एब्जॉर्ब करना है। जब एक दिन में आप हर एक की क्वालिटी को देखेंगे, नेगेटिव को देखेंगे नहीं, आपका मन पावरफुल होता चला जाएगा। दूसरा बहुत पावरफुल है, ओवर थिंकिंग को अवॉइड करिए। हमारी ज़िंदगी में 99% हम लोग सफ़र इसलिए करते हैं क्योंकि हम अधिक सोचते हैं, वो चीज़ें होती नहीं है हमारी लाइफ के अंदर, कोई ज़रूरत नहीं है। हमारा माइंड प्रोजेक्टर की तरह कार्य करता है, अगर इतना अधिक हम सोचेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमें नेगेटिव हमारे इमोशंस को मैग्नीफाई करेगा और हम लोग दुखी होते चले जाएंगे। तो ये बिल्कुल मत करिए, माइंड को ईजी रखिए। लोगों की नेगेटिव भावनाओं को मन में रखना, उनके नेगेटिव विचारों को मन में रखना और उनके प्रति घृणा और ईर्ष्या लाना, तो हम कैसे किसी को सुकून दे पाएंगे? दे ही नहीं पाएंगे। तो रोज़ अपने मन को नेगेटिव भावनाओं से, कहते हैं ना कि किस ज़िंदगी को मैंने इस तरह आसान कर दिया, किसी से माफ़ी मांग ली और किसी को माफ़ कर दिया, तो ईजी रखिए लाइफ को। चौथा, अपने परिवार के लिए समय दीजिए। रोज़ सवेरे से शाम भागना और अपने परिवार को समय मत देना, ये बिल्कुल गलत है। परिवार को समय देना, क्वालिटी समय देना, ये बहुत आवश्यक है। ये हमारे जीवन में सुख और शांति लाता है, कहीं ना कहीं सुकून लाता है। उनके साथ जब आप बैठते हैं, ई फ्री टाइम जब आप गुजारते हैं, तो रिलेशंस में एक बढ़िया एक एनर्जी आती है। जैसे आज हाई टेक जब हमने अपनी लाइफ को बनाया है, उस हाई टेक को हटा के जीवन के अंदर हाई टच को लेकर आइए, कंपैशन को लेकर आइए, है ना। एक घर में अनेकों घर हमने बना लिए हैं, बैठे हैं एक घर में माता पिता एक कमरे में, दूसरे पेरे बच्चे दूसरे कमरे में, ये कोई लाइफ थोड़ी ना है। लास्ट मेडिटेशन ज़रूर करिए। जो भी मेडिटेशन आप लेना चाहें, जिस भी प्रकार से लेना चाहें, अपने मन को सशक्त और पावरफुल बनाने के लिए योग एक अद्भुत प्रक्रिया है। हमारे मन को शक्तिशाली बनाने के लिए RajayogaMeditation हमको बहुत सुकून देता है।
डॉक्टर साहब, अभी तक आपने कितने ऑपरेशंस किए हैं?
देखिए, ये कहना बहुत मुश्किल है। ऑपरेशंस टिपिकली हमारा इंडिया एशिया का one of the busiest centres है और हम लोग टिपिकली एक साल के अंदर पंद्रह हज़ार से ऊपर एंजियोप्लास्टीज़ करते हैं और ऑलमोस्ट तीस चालीस हज़ार से ऊपर एंजियोग्राफीज़ होते हैं। पूरे नॉर्थ इंडियन पॉपुलेशन को हम लोग केटर करते हैं और बहुत बिजी डे रहता है।
जी।
लेकिन गरीब लोग आते हैं जिनको ज़रूरत होती है, ज़रूरतमंद वो भी आते हैं। बट ऐसा नहीं है कि ये केवल गरीब हो, लेकिन जो लोगों को विश्वास है, जिन लोगों को लगता है कि यहाँ पे हमको सही ओपिनियन मिलेगी, वो लोग भी हमारे पास आते हैं। टिपिकल डे में हमारे ऑपरेशंस की संख्या 16, 17, 18, 20 से लेकर 30 तक जा सकती है और कभी-कभी 40 भी चली जाती है। और अलग-अलग प्रकार की सर्जरीज, हार्ट से भी अलग-अलग रिलेटेड होते हैं, बलूनिंग्स होती हैं, पेसमेकर्स होते हैं, एंजियोप्लास्टी होती है। कभी-कभी हम लोग कैथीटर लेके जिनको सांस की बीमारी है, जिनके अंदर खून मुंह से निकल रहा है उनको, गायनी की पेशेंट्स हैं जिनको यूट्रस से ब्लीडिंग हो रही है उनको एम्बोलाइज करना, पेट के लोगों की जो ब्लीडिंग हो रही है उनको भी डील करना। तो Cardiologist का डोमेन अब हमारे हॉस्पिटल में बहुत वाइड है, तो अलग-अलग चीज़ों को हम लोग डील करते हैं और कई बारी ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन में जब हम जान बचाते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगता है।
डॉक्टर साहब, जब से आपने स्टार्ट किया तब जो फैसिलिटीज़ थी और तब से अभी तक में कितना अपग्रेडेशन हुआ है?
फैसिलिटीज़ तो हमेशा इवॉल्विंग हैं और कभी-कभी फैसिलिटीज़ हमारे लिए एक लिमिटेटिंग फैक्टर भी लग जाता है, लिमिटेशन फैक्टर भी लग जाता है, बट उसका हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि सरकार हमको जितनी भी चीज़ें हैं पूरी कोशिश करती है मुहैया कराने की, लेकिन उन लिमिटेशंस में अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करना वो हमेशा हमारे पास है। तो मेरा ये मानना रहा है कि कभी भी सिस्टम को आप ब्लेम मत करिए। मैं कभी भी सिस्टम को ब्लेम नहीं करता कि हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो हमारे पास है उसमें हम बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करें, कोलैबोरेट करें, ताकि हम नई नई चीज़ों को अपने हॉस्पिटल में लाके लोगों के ऊपर यूज़ कर पाएँ।
डॉक्टर साहब, कॉस्ट कितनी कम हुई पिछले 15-20 सालों में?
कॉस्ट तो बहुत कम हो गई है, प्रैक्टिकली कम हो गई है। हमारे यहाँ आप देखेंगे अलग-अलग प्रकार की सरकारों ने बहुत एफर्ट लिया है और आ, किसी को नेम करे बिना भी अगर मैं कहूँ तो गरीब लोगों के लिए हमारे यहाँ प्रैक्टिकली इलाज मुफ्त के बराबर होता है। कभी-कभी अलग प्रकार के कार्ड्स हैं, रेजिडेंशियल फैसिलिटीज़ हैं, बीपीएल कार्ड है, अलग अलग आरोग्य नीति हैं, ऐसे ही और प्रकार के कार्ड जो हैं, योजनाएं जो लॉन्च की गई हैं, उसके प्रकार से हर व्यक्ति के लिए कुछ ना कुछ सुविधा ज़रूर है। महंगी महंगी जांचें भी हमारे यहाँ प्रैक्टिकली फ्री के बराबर हो जाती हैं, तो कॉस्टिंग तो लोगों के लिए काफ़ी कम हुई है।
2014 के बाद क्या कुछ खास सिचुएशंस डेवलप हुई हैं?
देखिए, मैं
क्या क्या प्रधानमंत्री जी ने हेल्थ सेक्टर पे कोई खास ध्यान दिया है?
नेचुरली देखिए, प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार की योजनाओं को आरंभ किया है और दिल्ली सरकार ने भी किया है, इस तरह से अगर हम बैलेंस करके कहेंगे तो सबका फोकस यही है कि गरीब लोगों को ये सुविधाएं अप्रूव या अप्रोच कराई जाएं, उनको अवेलेबल कराई जाएं। कोई भी हेल्थ केयर सिस्टम में तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। वो होती है एक चीज़ को अवेलेबल कराना, तो सभी रूप से इन हेल्थ केयर सिस्टम्स को अवेलेबल कराना ये बहुत प्रॉपर रूप से रहा है। दूसरा है अवेलेबल तो है लेकिन एक्सेसिबिलिटी भी हो, यानी लोग उस तक पहुंच पाएँ, तो वो भी पहुंचने के लिए अलग-अलग प्रकार के साधन है। हमारा तो मेट्रो है एक सिटी, तो वहाँ पर लोग पहुंच पाते हैं। और तीसरा अफोर्डेबल, तो उसका कॉस्ट कम करा है तो अफोर्डेबल भी हुआ है। तो अवेलेबल, एक्सेसिबल और अफोर्डेबल होने के कारण सरकारों के प्रयास से लोगों को बहुत सुकून मिला है।
डॉक्टर साहब, आपने या आपकी टीम ने मिलकर कोई इनोवेशन किया इस दौरान?
बिल्कुल, हमारे यहाँ एक टिपिकल चीज़ रहती है, हम वेस्टर्न गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं। जब वेस्टर्न चीज़ को हम फॉलो करते हैं तो मेरे मन में एक शुरू से प्रश्न आता है कि हम वेस्टर्न चीज़ों को अपने यहाँ रेप्लिकेट क्यों करें। हमारी पॉपुलेशन अलग है, हमारी पॉपुलेशन लार्ज है, हमारे पॉपुलेशन का बिहेवियर अलग है, उनके बीमारी के पैटर्न्स अलग हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि जो भी टूल्स हम लोग डेवलप करें उनको हम अपनी कस्टमाइज्ड पॉपुलेशन के लिए करें, उनको हम यूज़ करें। तो इसलिए हमारे जितने भी एक्सपेरिमेंट्स रहे हैं जिसमें हमने हार्ट अटैक के मरीज़, हमारे यहाँ यंग हार्ट अटैक के मरीज़ आते हैं, मैं 100 मरीज़ ऑपरेट करता हूँ, उसमें से 25% जो मरीज़ हैं वो 18 से 30 साल की उम्र में होते हैं। अब इस पर हमने जब स्टडी की तो हमने देखा कि स्मोकिंग है, डायबिटीज़ है, ये सब रिस्क फैक्टर्स हैं, लेकिन हमने ये भी अनुभव किया और जब एनालिसिस किया तो तनाव एक मेजर फैक्टर के रूप में उभर के आया है। हमने उनकी जेनेटिक स्टडीज़ को भी किया, उनके जीन्स को भी स्टडी किया, तो हमने पाया कि भारतवर्ष में इतना ज़्यादा उनके अंदर तनाव है कि वो उनकी जेनेटिक एज यानी उनकी जो बायोलॉजिक एज है उसको प्रैक्टिकली समाप्त कर देता है। यानी नहीं, शारीरिक रूप से आप देखेंगे तो एक व्यक्ति केवल 18 से 30 साल का है उसकी उम्र, लेकिन बायोलॉजिक एज उसकी 80 से 90 साल है। तो ये हमारी पॉपुलेशन के लिए एक यूनिक फैक्टर बन जाता है। अगर ऐसा है तो इसका कारण क्या है? वो है तनाव, एंगर, साइकोसोशल स्ट्रेस। फिर उसको हमने मेडिटेशन और अलग लाइफस्टाइल फैक्टर्स के द्वारा केटर किया, स्टडीज़ को हमने पब्लिश भी किया। यही नहीं, आजकल हम डेथ के जो हार्ट अटैक के बाद डेथ होती है उसके पैटर्न्स को हम फॉलो करते हैं, वो वेस्टर्न स्कोर्स हैं। तो हम वेस्टर्न स्कोर्स को क्यों फॉलो करें जब हमारे स्कोर्स अलग बन सकते हैं? तो हमने artificial intelligence triple I T के साथ कोलैबोरेट करके अपने स्कोर्स बनाए हैं, उनको वैलिडेट किया है, जिनको हम अपनी पॉपुलेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ करके हम ये पता लगा सकते हैं कि एक व्यक्ति को कोई हार्ट अटैक की बीमारी हुई है तो कितने समय बाद उसके जीवित रहने के या क्या संभावना हो सकती है। तो जब हम कस्टमाइज सॉल्यूशंस अपनी इंडियन पॉपुलेशन, भारत की पॉपुलेशन के लिए देते हैं, तो वो एक नई इनोवेशन अपने आप में है, वो चीज़ है। तो अभी 2021 में हमने काफ़ी बड़ा एक सुंदर इनोवेटिव टूल बनाया है जिसको मर्क मॉडल कहते हैं। उस पर काफ़ी पब्लिसिटी भी हुई थी, वेरियस टीवी चैनल्स ने कवर भी किया था। और ये पैरामीटर जो है, जो हम नॉर्मल पैरामीटर्स वेस्टर्न्स को 7-8 पैरामीटर्स से डेथ को प्रेडिक्ट करते हैं, लेकिन हमने 24 पैरामीटर्स को लेके जब हम फीड करते हैं केवल 30 सेकंड के अंदर हमारे पास एक व्यक्ति का रिस्क स्कोर आ जाता है। तो इसके लिए हमें नेशनल बेस्ट इनोवेशन अवार्ड मिला था और मेरे को लगता है कि ये टीम के लिए ही हमारे अवार्ड है, हमारे इंस्टीट्यूट के साथ साथ हमारे सारे मरीज़ों के लिए अवार्ड है, क्योंकि ऐसे टूल्स जब हम बनाते हैं तो हम उनके लिए एक नया होप लाते हैं। और हमें क्यों इंपॉर्टेंट है ये समझना ज़रूरी है, ये नहीं कि टूल बनाया, क्योंकि अगर हम ये बता सकते हैं कि ये मरीज़ ज़्यादा रिस्क पर है तो भारतवर्ष में रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा नहीं है, तो वो लिमिटेड रिसोर्सेज को हाई रिस्क पेशेंट पर हम लोग फोकस कर सकते हैं। हमारे पास ज्ञान की कमी नहीं है, हमारे पास डॉक्टर्स और साइंटिस्ट एक्सेप्शनल ब्रेन्स हैं। इनफैक्ट बाहर भी देखेंगे तो उसमें ज़्यादातर भारतवर्ष के साइंटिस्ट हैं, वो बहुत सफल हैं। तो उन ब्रेन्स को, उस कार्य को हम यहाँ पर लगाकर यूज़ करें, मेरे को लगता है ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हम लोग कर रहे हैं, अभी भी हमारे डेटाबेस बन रहे हैं। हमने फॉरेन यूनिवर्सिटीज़, हार्वर्ड, नॉर्थ शोर यूनिवर्सिटी, इन सब के साथ कोलैबोरेट करके ऑलमोस्ट बड़ा डेटाबेस बनाया है पाँच पाँच छः छः हज़ार हार्ट अटैक के पेशेंट्स का, जिनके ऊपर हम पेपर्स पब्लिश कर रहे हैं। और कोविड के टाइम में भी हमने अलग अलग प्रकार के पेपर्स पब्लिश किए हैं। अच्छा कार्य, क्वालिटी कार्य हम लोगों ने अपने हॉस्पिटल में किया है।
तो आप जो फेलो डॉक्टर्स हैं उन उनको आप क्या एडवाइस देना चाहोगे, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है।
एक होता है मेडिकल क्वेश्चन, और वो मेडिकल क्वेश्चन होता है कि क्या मैं ये प्रोसीजर कर सकता हूँ, और दूसरा होता है एथिकल क्वेश्चन कि क्या ये प्रोसीजर मुझे करना चाहिए।
जी। जी।
तो क्या मैं कर सकता हूँ और क्या मुझे करना चाहिए, जब हम इन दोनों को बैलेंस कर देते हैं, इनमें एक समन्वयता लाते हैं, तो आप एक अच्छे डॉक्टर कहलाते हैं। तो यही एक मेजर कारण है जिसके कारण कभी-कभी हमारे पेशेंट्स और हमारे बीच में डिस्ट्रस्ट हो जाता है। यदि हमारा मन बिल्कुल क्लियर है, पावरफुल है, तो पेशेंट्स हमारी बात को एक सेकंड में समझ जाते हैं और फेथ बन जाता है। ये मेडिकल प्रोफेशन का जो बेसिस है, जो आधार है, वो फेथ है, वो हीलिंग का आधार है। मैं बिज़ी हूँ, बिज़ी हूँ, बिज़ी हूँ, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, ऐसा कहते हुए आप कहेंगे तो आप पेशेंट्स को कैसे हील कर पाएंगे? सोचिए एक पेशेंट टेबल पर लेटा हुआ और गुस्से में डॉक्टर आया और वो कहेगा इस गुस्से वाला डॉक्टर मुझे ऑपरेट करेगा, आपको कैसा लगेगा? आपको बुरा लगेगा। तो डॉक्टर के अंदर धैर्यता, डॉक्टर के अंदर संयम, डॉक्टर के अंदर मुस्कुराहट, डॉक्टर के अंदर ईजीनेस बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी वो हील कर सकता है। इसीलिए जीवन के अंदर इन भावनाओं को ज़रूर लेकर आइए। हीलिंग डॉक्टर जो है वो ट्रीट करना नहीं है, डॉक्टर है हीलिंग करना, यानी शरीर और मानसिकता दोनों के द्वारा ठीक करना।
पहले लोग कहते थे कि डॉक्टर भगवान है, अब भगवान से वो आ गए हैं एम्बेसडर ऑफ गॉड पे आ गए हैं। पहले भगवान थे वो और अब इस पे आ गए हैं और ये गिरावट चा, चालू है।
मैं ये कहता हूँ कि आपकी भावनाएं और आपका कर्म श्रेष्ठ होना चाहिए। जब आप टेबल पर हैं या कोई व्यक्ति पेशेंट टेबल पर है तो आप ये सोचिए कि मैं वो कार्य करूं जो अपने घर परिवार में किसी के लिए करूंगा। भगवान आपको शक्ति देगा, लेकिन उस समय ये अवधि स्वीकार करना कि भगवान है, भगवान जैसे नहीं, इसको गिराने का कारण, अपने स्टेटस को डाउन करने का कारण भी हमारी भावना ही है। अगर हमारी भावनाएं कपट है, उसके अंदर छल है, उसके अंदर नेगेटिव है, तो वाइब्रेशंस एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगी, फेथ समाप्त होगा और लोग हमारे को अलग प्रकार से मेडिको लीगल केसेस आएंगे, लोग हमारे लिए कंप्लेन करेंगे।
पहले डॉक्टर्स किसी को टच करते थे, गुड टच इधर उधर, तो और कहते थे मैं हूँ ना, तो वो फिफ्टी परसेंट ठीक हो जाता था। अब सिर्फ रिपोर्ट्स देखते हैं।
नहीं, अभी भी है ये, मैं इस बात को पूर्णतः स्वीकार नहीं करूंगा, लेकिन देखिए कि डॉक्टर्स और पेशेंट्स दोनों के अंदर थोड़ा सा एक्सेप्टेंस आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस फैक्ट को निकालना कि टाइम नहीं है, बिजी हूँ, ये बहुत दिक्कत दे देता है। जब भी मरीज़ आपके पास आए, आपके पास अगर एक मिनट भी है तो दस सेकंड पोलाइटली उसकी तरफ देखिए, उससे बात करिए, उसको एक मुस्कुराती स्माइल दीजिए, उसको रिसीव करिए। वो जो फर्स्ट इंटरेक्शन होता है वो मरीज़ के मन की पीड़ा को समाप्त कर देता है।
वाह।
और थोड़े समय पर भी जब आप अगर 10 सेकंड के बाद भी आप उसकी रिपोर्ट्स को अगले 20 सेकंड, 15 सेकंड या 30 सेकंड आप देखेंगे, समय देंगे, तो वो आपकी बात को एक्सेप्ट करेगा।
तो ये भी कहना कि नहीं मैं 20 मिनट दूँ, नहीं है समय तो कोई बात नहीं। हमारी भी ओपीडी में हमारे पास 300-400 मरीज आते हैं, हमारे पास समय नहीं होता है, लेकिन उससे हम क्वालिटी टाइम देते हैं, उसकी बात को धैर्यवत सुनते हैं, तो उसे लगता है कि मेरी बात को सुना गया। और लोग यही कहते हैं कि जब आपने डॉक्टर साहब एक प्यार से हाथ भी उसके ऊपर रख दिया, मुस्कुराते उसको कह भी दिया सब ठीक हो जाएगा, तो उसको हिम्मत आती है और वो आपको दुआएं देता है। तो ये हमारा माइंडसेट है।
तो आज के लिए बस इतना ही। कैमरामैन सुनील गौतम के साथ मधु श्रीवास्तव का नमस्कार। डॉक्टर साहब नमस्कार।
ओम शांति, नमस्कार, thank you.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें न्यू नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।